हेलो, वेलकम टू प्रीती डायरीज, मैं प्रीती जहाप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, सुबा के 6 बज गया हैं, यहां मैं भगवान जी के रूब में जारू दे रही हूँ, अभी सब सो रहे हैं, तो यहां जो रात के बरतन थे, वो मैं बरतन स्टेंड में दूंगी, उसके बाद पुरे घर में जारू लगने के बाद मैं बाहर जारू लगा दूंगी, मेरे सस्राल में मेड आती है हमेशा से, पर जब मैं या मम्मी जी उठते हैं, तो पुरे घर में जारू लगा लेते हैं, इंतजार नहीं करते हैं कि मेड आएगी तब क्योंकि time management बहुत जरूरी है हमारे life में वक्त बहुत कीमती है खर्च किया हुआ पैसा आप कमा भी सकते हैं लेकिन खर्च किया हुआ जो समय है वो क्या कभी आप ला सकते हैं नहीं न तो इसलिए वक्त के साथ हमें हमेशा काम करना चाहिए आप कुछ भी करना चाहते हैं तो बक्त के साथ मैनेज करना बहुत जरूरी है बक्त के साथ चलना बहुत जरूरी है घर में सब अभी सोय हुए हैं सिर्फ मैं और मम्मी जी जगे हुए हैं यहां मैंने बाहर भी झारू लगा लिया है और मैं जा रही हूँ गरम पणी जो मैं सुबा मॉर्निंग में लेती हूँ वो पीने के लिए गरम पणी मैंने गैस पे चड़ा लिया मम्मी जी अभी फूल तोड़ने के लिए गई हुई वो जब सुबा उठती है तो फ्रेस होकर सबसे पहले चली जाती है पूरा धेर सारा फूल तोड़ कर लाती है तो पूजा करने में भी बहुत अच्छा लगता है ज्यादा फूल हो तो अच्छा लगता है आज मैं वापस पटना चली जाओंगी तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आज मैं पूरे रूम की सफाई कर दियू तो मैं और जीत जो मेरे हस्बेंड है वो दोनों मिलकर पूरे घर की सफाई कर रहे हैं वो उठ चुके हैं और चाय पानी पिने के बाद हम लोग लग गए हैं सफाई के कम म उन्होंने कर दिया है मकडी की जाले और बॉक्स के अंदर की जो भी सफाई थी उपर का उन्होंने सारा कर दिया अब बस मुझे नीचे पूरा साप करना है बेड के जो भी गद्ये थे धूप में डाल दिये हैं ताकि वो अच्छे से धूप लग जाने पर जो भी इसमेल र बड़ खीड की दरवाजे सब को मैं साब कर लूँगी वो दूसरे रूम की सफाई कर रहे हैं तब तक मैं यह क्योंकि जल्दी-जल्दी काम करना होगा आज वापस भी हम लोग को जाना है दो तीन बजे के करी भी हम लोग को निकलने हैं और जाने में टाइम भी दो तीन से चार घंटे के बीच का टाइम लगी जाता है तो यहां मेरी सफाई मेरे रूम की कंप्लीट हो गई है अब मम्मी जी के रूम की सफाई कर रहे हैं पूरे घर की सफाई हो जाने के बाद मैं नहा चुकी हो यहां देखिए यह मेरे देवर का रूम है लाला का जिसमें मैं को नहीं दिखा पाई क्योंकि बहुत सारे कम थे तो मैं वीडियो नहीं ले पाई सारे कम होने के बाद फिर खाना पिना खाकर हम लोग निकल गए हैं और यहां रास्ते में यहां आते ही मैंने सबसे पहले चाई बना ली है और बैट कर अभी अराम से पहले चाई पीलूंगी उसके बाद ही कुछ काम करूंगी यहां भी जहारू पोछा करना है क्योंकि हम लोग चार दिन के बाद आए तो पूरे घर में थोड़ा सा गंदा लग रहा है और यहां टप यहां हुआ रहा है क4 में कुछ बनाते हैं तो चलिए मैं बना रही हूं ओ है तो इस के लिए मैंने ओल डाला उसमें थोड़ा सा राई डाल दिया राई तरक वाद मैंने 57 कटा वा डाल दिया एक तमबारिक कटा हुआ यह जल्दी बन जाएगा और हेलदी भी है तो हम लोग तेन लेवर सा खालेंगे उसके बाद थोड़ा बाहर भी जाना है तो यहां मैंने दो चार करी पत्ते अल्दिये है करी पत्ते डालने के बाद थौड़े से टमाटल के हुए एक मेंने डाल दिया है छूरे को मैंने गरम पॉनी में डाल कर उसे अच्छे से कड़के रख दिया है चनी में ताकि उसका पॉनी जो है वो नीचे गर जाए उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया और उसके बाद हलका सा हल्दी डाल दूंगी और नमक टेस्ट के कोर्डिंग डाल दूंगी बस बनकर रेडी हो कि वहां भी पूरे घर की साफ सफाई करनी पड़ी और फिर आने में भी तो ठकान हो जाती है क्योंकि तीन से चार घंटे का टाइम लग जाता है आने में तो यहां मैंने कुछ मुंख फली के भूने हुए दाने नीबू का रश डाल दिया और बनकर तयार हो गया जल्दी से हेल्दी सा कुछ चटपटा नास्ता तो हम लोग यह जल्दी से खा लेंगे उसके बाद हम लोग को बाहर जाना है कुछ समान के लिए बाहर जाना है तो मैं आपको दिखा रही हूं पटना का यह हनमान मंदीर है देखे कितनी सुन्दर लग रही है रात में पूरी सजी कि दीजिए मेरे लिए नहीं तो भागवान के लिए तो कर लीजिए आज के लिए बस इतना है मुझे सस्क्राइब कीजिए और फुल वाज़ाई